पूरी जानकारी देने से पहले आपको शो के चल रहे ट्राक के बाद भावना भी पहुँच जाएगी इशिता को डराने और वो भी भूत वाला अवतार लेकर लेकिन उसके बाद क्या होगा ये पूरी जानकारी देने से पहले आपको शो के चल रहे ट्राक के बार में बता दे जहां दिखाया गया कि पहले तो इशिता और रमन दोनों पार्क में बैठे होते और दोनों का रोमैंस दिखाया जा रहा होता है लेकिन तब ही होती है वहाँ भावना की एंट्री और इशिता देख लेती है जिसके बाद इशिता काफ़ता डर जाती है और वो रमन को सच्चाई बताती है लेकिन रमन नहीं देख पाता और फिर रमन इशिता को लेकर भला हाउस लोड़ जाता है जिसके बाद आपने देख जल्दी इशिता के सामने उस भूतनी का पूरा सचाने वाला है जहां वो भूतनी कर लेगी इशिता को एक बार फिर से अपने कमरे में कैद और वो उसे डराएगी भी जिसके बाद आप दोनों के बीच में हाता पाई भी देखने वाले हैं लेकिन तब ही आएगा कहाने में ट्विस्ट और रमन रोमी को सुनाई देदेगी इशिता के आवाज जिसके बाद रमन रोमी पहुँच जाएंगे इशिता को बचाने और फिर कहानी में आगे अब ये भी देखने वाले हैं कि अब जल्दी भूत वाला ट्रैक भी खत्मोगा जहां इशिता पता लगाएगी कि आखिर क्यों सुनाक्शी उसके पीछे बड़ी हुई है और आखिर कैसे हुई थी सुनाक्शी की मौत जिसके बाद अब शो में ये देखना होनवाला है काफ़ा मज़दार या किर कैसे इशिता के सामने आएगा पूरा सच और शो में और कौन-कौन सा नया टूस्ट आएगा ये सब जाने के लबंजनी है मारे साथ फिलालक मश्रों बस इतना है और भी अपने फेवरिट वायचंग्स जुर्लिटिस्ट खपूर को जानने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूल हमारा चानल टॉपनी जस्ट फर यू टॉपनीव से काजिल के पॉर्ट